नमस्कार, मैं प्रिया। आज है 16 जनवरी। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार लोक सेवा आयोग ने निकाली रिक्तियां। 16 से 30 जनवरी तक चलेगा टीकाकरण का विशेष अभियान। बिहार पर्यटन विकास निगम में कोविड डेडिकेटेड हॉस्पिटल तैयार। बिहार की हर प्रखंड में होगा भाड़े का एम्बुलेंस। साउथ अफ्रीका में शर्मनाक हार के बाद कोहली ने टेस्ट क्रिकेट से भी दिया इस्तीफा। अब चले बढ़ते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बिहार लोक सेवा आयोग BPSC ने निकाली रिक्तियां। बिहार लोक सेवा आयोग BPSC ने सहायक सार्वजनिक स्वच्छता और अपशिष्ट प्रबंधन अधिकारी के कुल मिलाकर दो सौ छियासी पदों पर आवेदन की मांग की है। इसके साथ ही अगर हम शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अभ्यर्थियों के पास रसायन विज्ञान, पर्यावरण विज्ञान में स्नातक या रसायन विज्ञान, नागरिक पर्यावरण विज्ञान, सार्वजनिक स्वास्थ्य, जैव प्रौद्योगिकी, योजना या वास्तुकला में इंजीनियरिंग में स्नातक की डिग्री होना अनिवार्य है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार अंतिम तारीख दस फरवरी दो हजार बाईस तक आधिकारिक वेबसाइट B P S C dot B I H dot N I C dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके साथ ही आप इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए यूआरएल से जाकर ले सकते हैं। 16 से 30 जनवरी तक चलेगा टीकाकरण का विशेष अभियान। बिहार में कोविड 19 के मामलों में जिस तरीके से बढ़ोतरी हो रही है, आने वाले समय में स्थिति क्या होने वाली है ये कहना बहुत मुश्किल है। खासकर कि राजधानी Patna में हर दिन आ रहे मामले चिंता बढ़ा रहे हैं। इसी बीच बिहार सरकार की यही कोशिश है कि community spread के माहौल में टीकाकरण की रफ्तार को तेज किया जाए। यही कारण है कि अब 16 से 30 जनवरी तक टीकाकरण का विशेष अभियान बिहार भर में चलाया जाना है। इसको लेकर 16 जनवरी से विशेष टीकाकरण एक्सप्रेस चलाया जाएगा, जिसके तहत प्रत्येक वार्ड में पांच टीका एक्सप्रेस रहेंगी। इसमें 15 से 18 साल वर्ग के स्कूली छात्र या किशोर टीकाकरण करा सकते हैं। इसके अलावा इस दौरान 60 साल से अधिक आयु वर्ग के फ्रंटलाइन वर्कर प्रिकॉशनरी डोज भी ले सकते हैं, जिसकी जानकारी जिलाधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने दे दी है। उन्होंने बताया है कि Patna नगर निगम के सभी अंचल के वार्ड पार्षदों के साथ बैठक हो गई है और बैठक के टीकाकरण के सफल और सुचारू संचालन के लिए आवश्यक सुझाव प्राप्त किए गए हैं। इस पर रणनीति तय हो गई है, जिसके बाद 16 जनवरी से 30 जनवरी तक टीका एक्सप्रेस चलाया जाएगा। आज बिहारी बर्थडे स्पेशल में हम बात करेंगे रामेश्वर सिंह की। महाराजा सर रामेश्वर सिंह ठाकुर का जन्म आज ही के दिन यानी कि 16 जनवरी 1860 को हुआ था। रामेश्वर सिंह ठाकुर अठारह में मिथिला क्षेत्र के दरभंगा के महाराजा थे। उन्हें 1878 में भारतीय सिविल सेवा में नियुक्त किया गया था। दरभंगा, छपरा और भागलपुर में सहायक मजिस्ट्रेट के रूप में सेवा करते हुए उन्हें सिविल कोर्ट में उपस्थिति से छूट दी गई थी और उन्हें बंगाल की विधान परिषद का सदस्य नियुक्त किया गया था। अठारह में वो लेफ्टिनेंट गवर्नर की कार्यकारी परिषद में नियुक्त होने वाले पहले भारतीय थे। वो 1899 में भारत के गवर्नर जनरल के भारतीय परिषद के सदस्य थे और 21 सितंबर 1904 को बंगाल प्रांतों का प्रतिनिधित्व करने वाले एक गैर कार्यकारी सदस्य नियुक्त किए गए थे।
Bihar में इन किसानों को मिलेगा क्रेडिट कार्ड। अब Bihar के किसानों के पास भी क्रेडिट कार्ड होने वाला है। Bihar सरकार की योजना के अनुसार Bihar में इस साल प्रखंड स्तरीय प्राथमिक सब्जी उत्पादक सहयोग समिति के माध्यम से सवा लाख से ज्यादा छोटे मझौले किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम का लाभ दिया जाना है। इसको लेकर सहकारिता विभाग ने अभियान चलाकर समितियों से सब्जी उत्पादकों को जोड़ने का निर्देश दिया है। इस बाबत सहकारिता सचिव वंदना प्रेसी ने बताया है कि चालू वित्तीय वर्ष में पच्चीस हजार सब्जी उत्पादकों को देने का लक्ष्य है। अगले सप्ताह पांच सौ सब्जी उत्पादकों को केसीसी दिया जाएगा। सहकारिता सचिव वंदना प्रेसी की माने तो केसीसी के माध्यम से सब्जी उत्पादकों की पूंजी की समस्या दूर होगी। इसमें राज्य के सहकारी बैंक मदद करेंगे। शर्त यह है कि सब्जी उत्पादकों को प्रखंड स्तरीय प्राथमिक सब्जी उत्पादक सहयोग समिति से जुड़ना होगा। राज्य के 20 जिलों में प्राथमिक सब्जी उत्पादक समितियां काम कर रही हैं। Bihar की हर प्रखंड में होगा भाड़े का एम्बुलेंस। कोविड 19 की तीसरी लहर दूसरी लहर से कई ज्यादा संक्रामक है। मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। ऐसे में सरकार के सामने भी बहुत बड़ी चुनौती है। बड़ी संख्या में लोगों का इलाज करने की यही कारण है कि Bihar सरकार अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रही है कि कोविड 19 की तीसरी लहर से निपटा जाए। मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना के तहत Bihar में खरीदे गए पांच सौ छिहत्तर एम्बुलेंस का उपयोग तीसरी लहर का सामना करने में किया जाएगा। सरकार की यह योजना है कि एक एम्बुलेंस का उपयोग अधिकतम दो प्रखंड में किया जा सके। उसका उपयोग करने के बदले सरकार गाड़ी मालिकों को तैंतीस हजार महीना देगी। इस राशि में तेल की कीमत और ड्राइवर का मानदेय शामिल होगा, जिसकी जानकारी समिति के कार्यपालक निदेशक संजय कुमार सिंह की तरफ से दे दी गई है। इसको लेकर सभी जिलाधिकारी सब जिला स्वास्थ्य समिति को भेज दिया गया है। कला एवं संस्कृति पदाधिकारी के पीटी परीक्षा को लेकर BPSC ने जारी की तारीख। कला एवं संस्कृति पदाधिकारी की परीक्षा की तारीख की घोषणा BPSC ने कर दी है, जिसके तहत अब ये परीक्षा उनतीस जनवरी 2022 को 12 बजे मध्याह्न से 2 बजे तक आयोजित होगी। ये सामान्य अध्ययन विषय की प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा होगी। आयोग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार जिन परीक्षार्थियों ने इस परीक्षा के लिए आवेदन भरा है वो परीक्षा से एक सप्ताह पहले आयोग की वेबसाइट www.bpsc.bih.nic.in से एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। किसी उम्मीदवार को डाक या ईमेल के जरिए एडमिट कार्ड नहीं भेजा जाएगा। इस परीक्षा से संबंधित किसी भी तरीके की आपत्ति देनी हो तो वो 21 जनवरी 2022 की शाम 5 बजे तक संबंधित साक्ष्य के साथ अपना अभ्यावेदन आयोग के ईमेल पर भेज सकते हैं। इस तारीख के बाद कोषागारों से बिल भुगतान पर लगी रोक। कोषागारों से बिल भुगतान में होने वाली गड़बड़ी और आपाधापी को रोकने के लिए वित्त विभाग ने नया स्केड्यूल जारी किया है, जिसके तहत वित्तीय वर्ष के अंतिम महीने मार्च के बाद यानी कि 20 मार्च के बाद विभाग की तरफ से जारी स्केड्यूल के अनुसार ही बिलों का भुगतान किया जाएगा। 20 मार्च तक प्रस्तुत बिल ही पास किए जाएंगे। कोषागारों से बिल भुगतान पर पूरी तरीके से रोक रहेगी। वित्त विभाग के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ ने जिलों को दिए निर्देश में कहा है कि वित्त विभाग के स्केड्यूल के इतर किसी तरह का बिल का भुगतान या बिल पास कोषागार से नहीं किया जाएगा। सभी डीएम और कोषागार पदाधिकारियों को निर्देश का अनुपालन सुनिश्चित करना होगा। इस साल मार्च महीने में कोषागार और वित्त विभाग के सर्वर पर बोझ न बढ़े और जल्दबाजी में गलत निकासी या बिल पास ना हो, इसकी मुकम्मल व्यवस्था की जा रही है।
रंजन प्रसाद यादव की हुई घर वापसी। Bihar की राजनीति संभावनाओं का खेल है, क्योंकि आए दिन किसी भी दल के कोई भी नेता किसी अन्य दल में शामिल हो जाते हैं और कल होकर के वो अपने पुराने दल में वापस लौट आते हैं। ऐसा ही कुछ बीते दिन एक बार फिर से जनता दल यूनाइटेड में देखने को मिला, जहां पर राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने बीते दिन पूर्व सांसद रंजन प्रसाद यादव को वर्चुअल माध्यम से पार्टी की सदस्यता दिलवाकर घर वापसी करवाई, जिसके बाद से ही रंजन यादव और उनके समर्थकों में खुशी का माहौल देखने को मिला। समर्थकों ने उनका पार्टी में स्वागत करते हुए कहा कि रंजन प्रसाद यादव ने मुख्यमंत्री Nitish Kumar में अपनी आस्था व्यक्त कर घर वापसी की है, इसके लिए उन्हें बधाई और शुभकामनाएं। इनके घर वापसी से संगठन को यकीनन मजबूती मिलेगी। मगध यूनिवर्सिटी में 30 करोड़ से अधिक की गड़बड़ी मामले में वीसी की बढ़ सकती है मुश्किलें। बीते कुछ दिनों से मीडिया की सुर्खियों में बने मगध यूनिवर्सिटी में 30 करोड़ से अधिक की गड़बड़ी को लेकर अब तक कई लोगों पर निशाना साधा जा चुका है। वहीं अब इस मामले में वीसी की मुश्किलें बढ़ने की उम्मीद जताई जा रही है। मिली जानकारी के अनुसार कुलपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जल्द विशेष निगरानी इकाई से आमना सामना होने वाला है। एसवीयू द्वारा पूछताछ के लिए भेजे गए नोटिस पर पेश हो सकते हैं। वो तय तारीख पर हाजिर होंगे या उसके बाद, यह भी स्पष्ट नहीं है, पर बताया जा रहा है कि वो पूछताछ के लिए पेश होने के लिए हामी भर चुके हैं। बता दें कि एसवीयू द्वारा उन्हें 20 जनवरी को पूछताछ के लिए पेश होने की दूसरी नोटिस इसी महीने जारी की गई थी। बिहार पर्यटन विकास निगम में कोविड डेडिकेटेड अस्पताल तैयार। कोरोना की तीसरी लहर को रोकने में जुटी Bihar सरकार ने बीते दिन Bihar पर्यटन विकास निगम में कोविड डेडिकेटेड हॉस्पिटल की शुरुआत कर दी है, जिसके बाद ही डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने Patna सिटी के कंगन घाट स्थित Bihar पर्यटन विकास निगम में dedicated Covid health care centre का उद्घाटन किया। इस सेंटर की क्षमता 200 बेड की है, लेकिन अभी 80 बेड शुरू किया गया है। Patna शहरी क्षेत्र में तीन dedicated Covid health care centre कार्यरत है, जिसकी क्षमता 345 बेड की है, जिसमें अभी मात्र पांच व्यक्ति ही भर्ती है। जिलाधिकारी की माने तो प्रशासन द्वारा पूरी स्थिति पर कड़ी निगरानी रखी जा रही है। अब इस शर्त पर ही दिलाई जा सकेगी सजा। Bihar में अपराधियों को शीघ्र सजा दिलाने की प्रावधान में बदलाव होने वाला है। इसको लेकर Bihar के गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव ने जिला अभियोजन अधिकारियों को पत्र लिखकर निर्देश जारी किया है, जिसके तहत सजा दिलाने के लिए अदालतों में अब कम संख्या में गवाहों के बयान दर्ज कराए जाएंगे। चार्जशीट में शामिल सारे गवाहों के बयान दर्ज कराने में अधिक समय लगता है। इससे बचने के लिए अपराध साबित होने योग्य गवाहों के ही बयान दर्ज कराए जाएंगे। यानी कि अब शिकायतकर्ता, पीड़ित, डॉक्टर, जांच अधिकारी के अलावा स्वतंत्र गवाहों के बयान पर ट्रायल संपन्न कराकर अपराधियों को जल्द सजा दिलाई जा सकेगी। इससे एक फायदा तो यह होगा कि सजा और केस निष्पादन में तेजी आएगी, साथ ही समय पर मामलों का निपटारा भी होगा। आय से अधिक संपत्ति मामले में कार्रवाई तो तेज, लेकिन सजा दिलाने की रफ्तार बेहद धीमी। राज्य में भ्रष्ट लोक सेवकों की संख्या कितनी ज्यादा है, इसकी जानकारी आज से कुछ दिनों पहले मीडिया में आ रही खबरों को देखकर आपको भी मिल ही गया होगा। हालांकि अब इन लोक सेवकों पर नकेल कसने के लिए निगरानी ब्यूरो ने व्यापक स्तर पर ट्रैक और डीए यानी कि आय से अधिक संपत्ति मामले के जरिए कार्रवाई शुरू कर दी है। लेकिन हैरानी की बात यह है कि कोर्ट के स्तर से सजा दिलाने की रफ्तार बहुत ही धीमी है। शुरुआती स्तर पर कार्रवाई हो जाती है, लेकिन न्यायालय में यह सभी मामले जाकर अटक जाते हैं और यहां अंजाम तक नहीं पहुंच पाते। आलम कुछ यूं है कि आय से अधिक संपत्ति मामले पिछले 11 साल के दौरान महज दो भ्रष्ट लोक सेवकों को ही कोर्ट सजा दिला पाई है। जिसके बीच की बात करें तो साल 2016 में दो लोग से दो लोक सेवकों को सजा सुनाई गई थी, जबकि इस दौरान दिए केस में करीब नब्बे लोक सेवकों पर कार्रवाई हो चुकी है। सबसे हैरानी वाली बात यही है कि जिस कानून के अंतर्गत इस पर कार्रवाई की गई, इससे जुड़े दाव पेच को ही आधार बनाकर सालों तक कार्रवाई से बचते रहते हैं, जिससे परेशानियां बहुत ज्यादा बढ़ रही है। नितिन नवीन ने जदयू प्रवक्ता को मर्यादा में रहने की दी नसीहत। Bihar की राजनीति में इन दिनों मर्यादा में रहने की नसीहत लगातार दी जा रही है। पहले सम्राट अशोक की औरंगजेब से तुलना के मामले में मर्यादा का मुद्दा उठा, उसके बाद अब बीते दिन नितिन नवीन ने जदयू प्रवक्ता को मर्यादा में रहने की नसीहत दे दी है। दरअसल हुआ कुछ यूं कि बारह जनवरी को जदयू प्रवक्ता अभिषेक झा सोशल मीडिया पर Bihar भाजपा अध्यक्ष को टैग कर कुछ सवाल पूछ रहे थे। जदयू प्रवक्ता के बयान पर संजय जायसवाल भड़क गए और उन्होंने सोशल मीडिया पर लंबा चौड़ा पोस्ट लिखकर सीएम नीतीश को भी लपेट लिया, जिसके बाद से ही दोनों दलों के बीच तू तू मैं मैं जारी है, जिसके तहत ही भाजपा कोटे के मंत्री नितिन नवीन ने साफ साफ कह दिया है कि जदयू प्रवक्ता मर्यादा को लांघ रहे हैं। Bihar में मिले कोविड 19 के 6000 से ज्यादा मामले। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 6325 मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद Bihar में एक्टिव मरीजों की संख्या पैंतीस हजार नौ सौ सोलह पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो अररिया में इकसठ, अरवल में अस्सी, औरंगाबाद में एक सौ चार, बांका में बत्तीस, बेगूसराय में दो सौ इक्कीस, भागलपुर में एक सौ उनहत्तर, भोजपुर में उनहत्तर, बक्सर में बासठ, दरभंगा में एक सौ पैंतीस, east Champaran में एक सौ इक्कीस, गया में एक सौ ग्यारह, गोपालगंज में चौबीस, जमुई में इकसठ, jehanabad में सत्रह, kaimur में इकसठ, कटिहार में एक सौ उनतीस, khagaria में छत्तीस, kishanganj में बासठ, lakhisarai में उनचास, madhepura में एक सौ सत्ताईस, madhubani में तिहत्तर, मधुबनी munger में दो सौ सड़सठ, Muzaffarpur में दो सौ इकसठ, nalanda में तिरानवे, nawada में छब्बीस, Patna में तेईस सौ पांच, purnea में एक सौ इक्यावन, rohtas में पचासी, saharsa में एक सौ चालीस, samastipur में तीन सौ सतहत्तर, saran में दो सौ तिहत्तर, shiekhpura में बारह, sheohar में सात, sitamarhi में छिहत्तर, siwan में बानवे, supaul में अड़सठ, vaishali में एक सौ साठ, West Champaran में सड़सठ मामलों की पुष्टि हुई है। इसके अलावा बासठ ऐसे मामले भी पॉजिटिव पाए गए हैं जो दूसरे राज्यों के हैं, लेकिन इनके सैंपल Bihar के अलग अलग जिलों में कलेक्ट किए गए हैं। इसके साथ ही बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर एक लाख बहत्तर हजार पांच सौ उनचालीस सैंपल की जांच की गई है। इस दौरान चार हजार चार सौ नवासी मरीज ठीक होकर घर वापस लौट गए हैं। विराट कोहली की कप्तानी छोड़ने पर सितारों ने दिया अपना रिएक्शन। विराट कोहली ने भारतीय टेस्ट क्रिकेट टीम की कप्तानी छोड़ने की घोषणा की। विराट कोहली के निर्णय का कई बॉलीवुड के कलाकारों ने स्वागत किया है। इनमें रणवीर सिंह, आलिया भट्ट और वरुण धवन शामिल है। इसके पहले विराट कोहली ने इंस्टाग्राम पर कप्तानी छोड़ने की घोषणा की। दो घंटे में उनकी पोस्ट वायरल हो गई। वहीं कई लोग इस पर अलग अलग प्रकार की प्रतिक्रिया दे रहे हैं। कई लोग उनके निर्णय का स्वागत कर रहे हैं तो कई लोगों ने उनके शानदार कप्तानी पारी की सराहना की है। वहीं कई लोग सदमे में हैं और उनके इस निर्णय पर पुनर्विचार करने का आह्वान भी कर रहे हैं।
बिहार कांग्रेस के वरिष्ठ नेता विजय शंकर मिश्रा के निधन पर सीएम Nitish Kumar ने जताया शोक। बिहार कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और दो बार विधान परिषद के सदस्य रह चुके विजय शंकर मिश्रा ने बीते दिन दुनिया को अलविदा कह दिया। वो काफी लंबे समय से बीमार चल रहे थे। उन्होंने नूरपुर इलाके में स्थित अपने घर में अंतिम सांस ली। वो छिहत्तर साल के थे। विजय शंकर मिश्रा के बेटे की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार कोविड नाइन्टीन के बढ़ते संक्रमण को ध्यान में रखते हुए विधानसभा और सदाकत आश्रम कांग्रेस कार्यालय में उनके पिता के पार्थिव शरीर को नहीं ले जाया जा सका। रविवार सुबह 10 बजे आवास से उनकी अंतिम यात्रा निकाली जाएगी। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और पूर्व विधान पार्षद रहे विजय शंकर मिश्र के निधन पर विधानसभा अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा, बिहार प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष मदन मोहन झा और कई अन्य नेताओं ने उनके बेटे से फोन कर बातचीत कर शोक जताया है। वहीं मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने भी उनके गुजर जाने पर अपनी शोक संवेदना व्यक्त की है। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में रैली और रोड शो पर बढ़ी पाबंदी। कोविड 19 की तीसरी लहर के बीच उत्तर प्रदेश समेत पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव का आयोजन होने वाला है। हालांकि कोविड 19 के संक्रामक रवैये को देखते हुए आयोजित होने वाली रैलियों को आगे बढ़ा दिया गया है। निर्वाचन आयोग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार पांच राज्यों में प्रत्यक्ष रैली और रोड शो पर बाईस जनवरी तक रोक बढ़ा दी गई है, जहां विधानसभा चुनाव होने हैं। एक आधिकारिक बयान में इस बात की पुष्टि की गई है। साथ ही ये भी कहा गया है कि चुनाव आयोग ने राजनीतिक दलों को ये छूट दी थी कि अधिकतम तीन सौ व्यक्तियों की भागीदारी और क्षमता के पचास प्रतिशत या राज्य आपदा प्रबंधन अधिकारियों द्वारा निर्धारित सीमा के तहत बंद स्थान में बैठक आयोजित की जा सकती है। उपेंद्र कुशवाहा ने भाजपा पर आईवॉश का लगाया आरोप। बिहार के राजनीतिक गलियारे में इन दिनों एनडीए के बीच सम्राट अशोक को औरंगजेब से तुलना किए जाने की चर्चा हो रही है। हालांकि नाटककार पहले ही इस बात से इनकार कर चुके हैं, पर जदयू मानने को तैयार नहीं है। यही कारण है कि बिहार के राजनीतिक गलियारे में दया प्रकाश से पद्मश्री वापस लेने का विरोध जारी है। इसको लेकर बीते दिन जदयू के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा ने साफ तौर पर कहा है कि सवाल सिर्फ इतना नहीं है कि सिन्हा सम्राट अशोक के विश्व में योगदान पर बुनियादी हमला कर रहे हैं। दया प्रकाश सिन्हा इंटरव्यू में कहते हैं कि दोनों ही शासकों ने अपनी शुरुआती जिंदगी में कई पाप किए हैं, फिर उन्हें छुपाने के लिए अति धार्मिकता का सहारा लिया गया ताकि उनके पाप पर किसी का ध्यान न जाए। सिन्हा का यह कहना ही बहुत आपत्तिजनक है। पूरी दुनिया जानती है कि सम्राट अशोक ने कलिंग युद्ध के बाद किस तरीके से भविष्य में पाटलिपुत्र को युद्ध न करने का प्रण लिया था और बुद्ध के शरण में जाने का निर्णय लिया था। भाजपा आई वॉश करने की कोशिश कर रही है। मांझी ने कहा, दारू पूरी तरह बंद करना असंभव। जहां एक तरफ मुख्यमंत्री Nitish Kumar संपूर्ण शराबबंदी की बात कर रहे हैं, वहीं उनके ही घटक दल के नेता उनके इस विचार से सहमत नहीं है। यही कारण है कि समय समय पर हम प्रमुख जीतन राम मांझी मुख्यमंत्री Nitish Kumar पर ही निशाना साधते रहे हैं। इसी कड़ी में बीते दिन शराबबंदी को लेकर nalanda जिले में छह लोगों की जान जाने के वाकये के बाद उन्होंने अपना बयान जारी करते हुए कहा कि शराब पर इतनी बार बोल चुका हूं कि अब इस पर बोलना बेमानी लगता है, बोलने पर बात हो जाती है, लेकिन मुख्यमंत्री Nitish Kumar पता नहीं क्यों इस बात को नहीं समझ पा रहे हैं। उन्होंने इसे प्रतिष्ठा का सवाल बना लिया है। कृषि कानून को जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वापस ले सकते हैं तो शराब की नीति पर समीक्षा नहीं करना ये कहां की बात है। समीक्षा करना ही उचित होगा। दारू पूरी तरीके से प्रतिबंध दारू पर पूरी तरीके से प्रतिबंध लगाना संभव नहीं है।
कार्यकर्ताओं पर एफआईआर से भड़की Bihar में आम आदमी पार्टी। आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं के खिलाफ Patna के कोतवाली थाने में मामला दर्ज करवाया गया है। दरअसल 26 नवंबर 2021 को संविधान दिवस पर आम आदमी पार्टी के स्थापना दिवस के मौके पर पूरे Bihar के आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने राजधानी Patna में एकजुट होकर तिरंगा यात्रा निकाली थी। वीरचंद पटेल पथ होते हुए ये जयप्रकाश नारायण की मूर्ति के पास ये यात्रा समाप्त हुई थी। इसी को लेकर दो दिन पहले Patna के कोतवाली थाने में मामला दर्ज हुआ है, जिसके बाद पार्टी उपाध्यक्ष मनोज कुमार ने इसको लेकर सीएम Nitish Kumar पर निशाना साधा है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि हमारी लोकप्रियता से घबराकर सरकार अपने अधिकारियों पर दबाव बनाकर फर्जी मुकदमा करवा रही है। आम आदमी पार्टी ने साफ कहा है कि अगर उनके कार्यकर्ताओं के खिलाफ दर्ज मामले को वापस नहीं लिया गया तो गणतंत्र दिवस पर सीएम नीतीश का विरोध करेंगे। samastipur में पीड़ित युवती के परिजनों से मिलने पहुंचे पप्पू यादव। samastipur के हलई ओपी क्षेत्र के गांव में 11 जनवरी को एक लड़की ने अपनी जान दे दी थी। लड़की के परिजनों ने गांव के ही युवक पर गलत व्यवहार करने का आरोप लगाया था, जिसके बाद उसके खिलाफ प्राथमिकी दर्ज करवाई तो गई, लेकिन घटना के पांच दिन गुजर जाने के बाद भी अब तक आरोपी को गिरफ्तार नहीं किया गया, जिसके कारण परिजनों में नाराजगी है। इस घटना को लेकर पूर्व सांसद पप्पू यादव बीते दिन पीड़ित परिवार से मिलने पहुंचे, जहां उन्होंने पीड़ित परिवार से मिलकर घटना की जानकारी लेते हुए उन्हें हर संभव मदद मुहैया करवाने का भरोसा दिलाया। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से दर्ज। कलकत्ता में सत्रह को पहली बार सुनियोजित घुड़दौड़ का आयोजन किया गया। 1955 में खड़गवासला राष्ट्रीय रक्षा अकादमी का पुणे में औपचारिक रूप से उद्घाटन हुआ। 2003 में दूसरी अंतरिक्ष यात्रा पर भारतीय मूल की कल्पना चावला रवाना हुई। ब्रिटेन और भारत के बीच उन्नीस सौ बानवे में प्रत्यर्पण संधि हुई। सोवियत संघ ने मंगल ग्रह के लिए दो साल के मानव अभियान की अपनी योजना के उन्नीस सौ नवासी में घोषणा की। क्रिकेट में उत्तर प्रदेश को दो हज़ार नौ में हराकर मुंबई ने रिकॉर्ड अड़तीसवीं बार रणजी चैंपियनशिप जीती। उन्नीस सौ छियालीस को अभिनेता कबीर बेदी का जन्म हुआ। उन्नीस सौ सत्ताईस को Hindi फिल्मों की प्रसिद्ध अभिनेत्री और टीवी कलाकार कामिनी कौशल का जन्म हुआ। भारत के प्रसिद्ध समाज सुधारक राष्ट्रवादी महादेव गोविंद रानाडे की उन्नीस सौ एक में आज ही के दिन जान गई थी। नेटफ्लिक्स यूजर को लगा बड़ा झटका। नेटफ्लिक्स पर मूवी देखने का शौक है तो अब आपको टेंशन होने वाली है। दरअसल नेटफ्लिक्स के सब्सक्रिप्शन प्लान कुछ देशों में महंगे हो गए हैं, जबकि कंपनी ने हाल ही में भारत में अपने मंथली और एनुअली प्लान की कीमतों में कटौती की थी। दरअसल कंपनी ने यूएस और कनाडा में दरों में वृद्धि की है। कंपनी ने घोषणा की है कि प्लान के आधार पर यूएस में मंथली सब्सक्रिप्शन की कीमत एक डॉलर यानी लगभग चौहत्तर रुपए से दो डॉलर यानी लगभग एक सौ अड़तालीस रुपए तक बढ़ जाएगी। भारत में नेटफ्लिक्स वास्तव में विचारशील है। नए ग्राहकों को आकर्षित करने के लिए नेटफ्लिक्स ने भारत में अपने सब्सक्रिप्शन प्लान की कीमतों में कटौती की है। भारत में मासिक प्लान एक सौ उनचास रुपए से शुरू होता है। अब साउथ अफ्रीका में शर्मनाक हार के बाद कोहली ने टेस्ट क्रिकेट से भी दिया इस्तीफा। विराट कोहली एक के बाद एक क्रिकेट फॉर्मेट की कप्तानी को अलविदा कहते जा रहे हैं। पहले टी ट्वेंटी और वनडे के बाद अब उन्होंने टेस्ट क्रिकेट से भी अलविदा कहने का फैसला सुनाया है। इसको लेकर बीते दिन उन्होंने अपना स्टेटमेंट भी जारी किया है, जिसमें विराट ने कहा कि वो हमेशा हर चीज में एक बीस प्रतिशत योगदान देना चाहते हैं। अगर मैं ऐसा नहीं कर पाता हूं तो यह गलत होगा। मैं इस बात को लेकर एकदम स्पष्ट हूं और मैं अपनी टीम के साथ बेईमानी नहीं कर सकता। टीम को सही दिशा में ले जाने के लिए मैंने सात साल तक हर दिन कठिन परिश्रम किया। मैंने अपना काम पूरी ईमानदारी के साथ किया और इसमें कोई कसर नहीं छोड़ी। वहीं उन्होंने अपनी स्पीच में महेंद्र सिंह धोनी का भी जिक्र किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि महेंद्र सिंह धोनी का बहुत ज्यादा शुक्रिया, उन्होंने मुझ पर एक कप्तान के तौर पर बहुत ज्यादा भरोसा किया, उन्होंने मुझे इस लायक समझा कि मैं भारतीय क्रिकेट को आगे ले जा सकता हूं। आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव चौदह जनवरी को बाईस कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम छियालीस हजार पांच सौ दस रुपए था। वहीं चौबीस कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम उनचास हजार तीस रुपए था। इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो बासठ हजार दो सौ रुपए था। इसके साथ ही राजधानी Patna में पेट्रोल की कीमत एक सौ पांच दशमलव नौ शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल के दाम इक्यानवे दशमलव शून्य नौ रुपए प्रति लीटर थे। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कॉमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है नेहा सिंह, मनीष मेहरा, बबीता यादव, शत्रुघ्न कुमार, गौतम कुमार, गोनर शर्मा, उज्जवल राज, मनु कुमार, पंकज कुमार, दास कुश कुमार, दीपक राजपति, नरेश निर्मल, अनवर करीम खान। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार राजधानी Patna में बढ़ रहे कोविड नाइन्टीन के मामलों को देखते हुए क्या लॉकडाउन लगा देना चाहिए या नहीं? अपने जवाब हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं। Bihar की बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।